सभी का इस वीडियो में स्वागत है। ये वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। एक प्रश्न है जो आप सभी ने पूछा है और मेरी ये ज़िम्मेदारी है कि मैं आप सभी को बताऊं कि सच क्या है और किस आधार पे हम आपको बता रहे हैं। तो सबसे पहले आप सभी का जो प्रश्न है ये मैं आप सभी को बता दूं, आपने बार बार पूछा है कि सर क्या NIOS D.EL.ED या DElEd के जो शिक्षक हैं क्या ये ctet के लिए एलिजिबल हैं और अगर ऐसा है तो ये कहाँ लिखा हुआ है। सो ये प्रश्न आप सभी ने काफ़ी कमेंट किया है, काफ़ी मेल्स भेजे हैं मेरे पास, फेसबुक पे पूछा है। तो आज मैं आप सभी को काफ़ी शॉर्ट में ही बताने वाला हूँ, ज़्यादा मैं आपको नहीं इंतज़ार कराऊंगा और ज़्यादा मैं प्रोसेस नहीं आपको बताऊंगा, मैं सीधा सीधा आपको बताने वाला हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल बात कर लें सभी DElEd लर्नर्स के बारे में जो कि NIOS यानी राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान से DElEd कर रहे हैं। सो, आप सभी को ये पता होगा कि ये जो आप डिग्री कर रहे हैं ये MHRD government of India यानी ministry of human resource development और NCTE द्वारा मान्यता प्राप्त है। अब यहाँ पे मैं आप सभी को एक order of recognition NCTE के द्वारा जारी की गई एक ऑर्डर है, national council for teacher education, राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद के द्वारा एक नोटिस जारी की गई थी DElEd के लिए। यहाँ पे आप सभी देख पा रहे हैं for DElEd for Swayam portal diploma in elementary education, जहाँ पे ये सीधा सीधा कहा गया है कि ये जो डिग्री है, यहाँ पे आप सभी ध्यान से देखें, ये जो डिग्री है ये वैलिड है और NCTE द्वारा मान्यता प्राप्त है, ministry of human resource development द्वारा मान्यता प्राप्त है और डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन, यहाँ पे आप देखें DElEd की जो प्रोग्राम है जो कि ODL mode से हो रही है यानी ओपन डिस्टेंस लर्निंग, यानी ये ओपन स्कूलिंग से हो रही है, आप दूर बैठ के इस लर्निंग को कर रहे हैं। सो ये पूरी की पूरी मान्यता प्राप्त है, स्वयं पोर्टल के माध्यम से पढ़ाई हो रही है और MHRD का भी इसमें सहयोग है। सो ये एक पूरा का पूरा लेटर है जो कि मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप सभी ध्यान से पढ़ लेंगे हर एक लाइन को, हर एक क्लॉज को। अब चलते हैं सीधा ctet की वेबसाइट पे। ctet की वेबसाइट पे जब आप जाइएगा तो यहाँ पे आपको मिलेगा एक इन्फॉर्मेशन बुलेटिन। यहाँ पे मैं आप सभी को दिखा दूँ कहाँ पे है ताकि आप कंफ्यूज ना हो। देखिए यहाँ पे इन्फॉर्मेशन बुलेटिन है 2019 के लिए। इस इन्फॉर्मेशन बुलेटिन में मैं आप सभी को लेके जाना चाहूँगा और यहाँ पे क्लियरली मैं आप सभी को दिखा दूँ कि यहाँ के पॉइंट नंबर 6.1 जो पॉइंट सिक्स है एलिजिबिलिटी यानी योग्यता, ctet की योग्यता फॉर प्राइमरी स्टेज यानी वन टू फाइव, यहाँ पे सीधा लिखा हुआ है कि senior secondary with at least 45% marks and passed और appearing in final year of 2 year diploma in elementary education by whatever name known.
By whatever name known, किसी भी संस्थान से या किसी भी नाम से आप अगर डीएलएड करते हो और अगर वो संस्थान एनसीटीई से रिकग्नाइज्ड हो, रिकग्नाइज्ड हो और उसके प्रोसीजरों से रिकग्नाइज्ड हो। यहाँ पे मैं फिर से आपको दिखाना चाहूँगा, ध्यान से आप सभी देखिए, यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ है एनसीटीई से रिकग्नाइज्ड हो तो आप एलिजिबल हैं। अगर आपका डिग्री कंप्लीट भी नहीं हुआ है, आप फाइनल ईयर में हो, यानी आप सभी फाइनल ईयर में हो, अपीयरिंग हो फाइनल ईयर में, तो आप इस फॉर्म को भर सकते हो। सो, ये मैंने आपको दिखा दिया दोनों वेबसाइट पे प्रूफ के साथ। आपको ये लेटर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप हमारे वेबसाइट पे जाके इस लेटर को देख सकते हैं। हमारे वेबसाइट पे हमने इसे अपलोड कर दिया है, नीचे आपको दिख जाएगी। अदरवाइज़ आप गूगल पे अगर जाइए तो सीधा आप यहाँ पे सर्च कर सकते हैं NIOS valid for NCTE। सीधा आप गूगल पे जाके सर्च कीजिए। गूगल पे जब आप सर्च करेंगे तो आपको सीधा यहाँ पे पीडीएफ फाइल मिल जाएगी, जहाँ पे आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। पीडीएफ फाइल आपको यहाँ पे मिल जाएगी और इस पीडीएफ को आप डाउनलोड करके ये सारी जानकारी ले सकते हैं। सो I hope अब आप सभी का डाउट बिल्कुल क्लियर हो चुका है। आपको करना क्या है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें, बेल बटन को प्रेस करें और आप हमारे चैनल के साथ ज्वाइन भी कर सकते हैं। ctet की तैयारी लगातार आपके चैनल पे हो रही है तीन एडुकेटर्स के द्वारा, तेजस्व सर, शरद सर और गरिमा मैम के द्वारा। इसके अलावा अगर कोई प्रश्न हो कृपया करके कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर कमेंट करें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में और अपने डाउट्स क्वेरीज को पूछते रहें। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, धन्यवाद। जय हिंद, लॉन्ग लिव इंडिया।